हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आप सभी का फिर से आपके अपने ही YouTube channel Himachal apple and culture में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे how to control mite in your orchard. So guys, apple mite वैसे तो पाँच छः प्रकार की होती है, लेकिन मेनली हमारे यहाँ पे यूरोपियन रेड माइट एंड गर्म एरिया में टू स्पॉटेड रेड माइट अक्सर पाई जाती है। जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे कि इस बार टेम्परेचर काफ़ी राइज हो चुका है, बढ़ चुका है और माइट की शिकायत आना शुरू हो रही है या हो सकती है। सबसे पहले आप अपने बगीचे में मॉनिटरिंग करें कि आपके बगीचे में कितनी माइट है, तो उसके बाद ही आप स्प्रे का डिसीजन लें। जैसे कि आप देख रहे हैं आठ दस मई हो चुका है, आपको अपने बगीचे में माइट को कंट्रोल करने की आवश्यकता है, क्योंकि माइट क्लोरोफिल को चूस लेता है, जिससे पत्तों का कलर चेंज हो जाता है और पत्ते झड़ जाते हैं और कई तरह के इसमें आपको देखने में मिलता है कि पत्ते का कलर चेंज हो चुका है, ड्रॉपिंग हो चुकी है। इसका सीधा असर आपकी फ्रूट क्वालिटी में पड़ता है और ड्रॉपिंग हो जाती है, साइज़ इम्प्रूव नहीं होता है। तो इसलिए हम इस बार जैसे कि आप देख रहे हैं Oberon यूज़ कर रहे हैं, बहुत अच्छी स्प्रे है, इसको अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि ये प्रॉपर वे में हो सके। तो गाइज़ अब बात करते हैं माइट क्यों फैलता है। गाइज़ इसका बिल्कुल सिंपल सा आंसर है, ज़्यादा इंसेक्टिसाइड यूज़ करने से, मतलब ज़्यादा जहर यूज़ करने से आपके बगीचे में माइट की शिकायत रहती है या होती है। फ्रेंड्स, माइट बहुत ही डेंजरस बीमारी है। इसका जो पीक है वो जुलाई अगस्त पर चलता है, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तब ये बहुत तेज़ी से फैलता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके बगीचे में माइट बहुत कम मात्रा में है, आप अपने हैंडलेस लेंस जो होता है, हैंड लेंस, उससे आप चेक कर सकते हैं। यदि आपके बगीचे में बहुत कम माइट है तो अब अभी आप शुरू वाली stage में अपने बगीचे में हॉर्टिकल्चरल जो समर ऑयल टू लीटर कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अपने मार्केट में Maiden, bornio, megister करके दवाइयाँ मिलती हैं जो काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। लेकिन जो Oberon है, फर्स्ट stage पर Oberon काफ़ी ज़्यादा मीनिंगफुल है, हेल्पफुल है। तो मन तो काफ़ी तो Oberon भी आप कर सकते हैं। हम इस बार Oberon यूज़ कर रहे हैं। walnet stage पे ही हम Oberon करते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं बगीचे में walnet साइज़ अभी चल रहा है। इसके अलावा हम आपको ये बताते हैं कि वो कौन-कौन सी मैनेजमेंट है जिससे आप माइट को और भी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि फ्लोर मैनेजमेंट। फ्लोर मैनेजमेंट से भी आप माइट को कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब जो आपके ऑल एफर्ट हैं, जैसे कि विंटर में आप कास्टिक सोडा की स्प्रे करते हैं, उससे भी जो माइट है आपके ऑर्चर्ड में ख़त्म हो जाता है। और जो ऑयल होता है, टी एस ओ ऑयल होता है, वो भी काफ़ी हेल्पफुल होता है माइट को कंट्रोल करने के लिए। तो गाइस, ये थी हमारी छोटी सी वीडियो माइट के बारे में कि mite ko kaise control करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have fun.